समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने रविवार को समाजवादी पार्टी की सभी कार्यकारिणी भंग कर दी। केवल प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल को बरकरार रखा गया है। इसके अलावा राष्ट्रीय और राज्य कार्यकारिणी के साथ ही लोहियावाहिनी, छात्र सभा, यूथ ब्रिगेड सहित सभी फ्रंटल संगठनों की राष्ट्रीय और प्रदेश कार्यकारिणी को भंग कर दिया गया है। माना जा रहा है कि कार्य परिषद के सम्मेलन के बाद नए सिरे से कार्यकारिणी का गठन किया जाएगा। सम्मेलन अगस्त के अंतिम सप्ताह या फिर सितंबर में होने के बाद बात कही जा रही है। विधानसभा चुनाव परिणाम के बाद से ही कार्यकारिणी भंग करने की संभावना जताई जा रही थी। इस बीच पार्टी विधायकों और हारने वाले प्रत्याशियों के साथ दो और समीक्षा बैठक भी हुई। चर्चा है कि प्रदेश अध्यक्ष पद पर भी बदलाव हो सकता है, लेकिन नए प्रदेश अध्यक्ष की तलाश पूरी होने तक नरेश उत्तम पटेल कार्य करते रहेंगे।